Hey guys, hello everyone, good afternoon. कैसे हैं सभी लोग? नमस्ते, नमस्कार। आप लोगों का स्वागत करते हैं टेस्ट नंबर 5 में मोस्ट एक्सपेक्टेड सीरीज का। I hope कि इस टेस्ट से बहुत से लोगों को फायदा हो रहा है और बहुत ही सुंदर सुंदर आपका फीडबैक मिल रहा है, जिससे कि हमें भी एक मोटिवेशन मिल रहा है और आप लोगों के लिए one of the best MCQs मैं एनसीईआरटी की हिडन लाइन से निकाल के आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। I hope कि आप लोगों को भी बहुत सारा यहाँ पे नया नया लाइन और नए नए क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, जिससे कि आपको NEET 24 के अंदर बहुत ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। बच्चों मेरी आवाज आ रही है प्रॉपरली? मेरी आवाज आ रही है प्रॉपरली? यस। ये कौन निब्बा और निब्बी क्लास में पहुंच गया है? बेटा प्यार मोहब्बत वेस्ट है, प्रैक्टिस ही बेस्ट है, ठीक है? बंद कर दो प्यार मोहब्बत। ओके यार, आज हमको ना लोकोमोशन की एनसीईआरटी रीडिंग करनी थी, पर कैनुला लगा था मेरे हाथ में यार, ठीक है। I am not feeling well, थोड़ा तबीयत खराब था, then to also सुबह ठीक नहीं था तो, बट मैं अभी तुम्हारा क्लास ले रहा हूँ और शाम को भी क्लास लूंगा, है ना। सो यार वही चीज है। चलो तो चले शुरू करें। Okay let's start, we will wait for 1 minute, पहले सभी लोग को ज्वाइन कर लेने दो, उसके बाद हम लोग शुरू करते हैं। क्या कह रहे हो? यस, एक मिनट वेट कर लें सर, मैं अभी से चालू करूं, लेकिन तुम पुराने पेपर तुम लोग सॉल्व कर लेना। ओके, पुराने पेपर सॉल्व कर लेना जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है जी। ओके यस, आइए जी। अच्छा एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक कर देंगे, जिससे कि मुझे ये समझ में आ जाए कि तुम लोग कितना एक्साइटेड हो यार। I want to see your excitement. कहाँ है यार सारे बच्चे लोग यार? अगर अटेंडेंस क्लास में नहीं देखना तो सीरीज सीधा बंद हो जाएगी, ठीक है? क्योंकि यार ये क्वेश्चंस बनाने में ना, मतलब NCERT line by line questions बनाना बहुत आसान है और ये बहुत मुश्किल है। मेरे को तो ये लगता है जब मैं बनाता हूँ तो मेरे को समझ में आता है। ओके, एक बार जल्दी से लाइक मार दो फटाफट, एकदम कमेंट भर दो, एकदम लाइक मार के, कमेंट वाले में, वो वाला लाइक नहीं, वो बाद में करना कि तुम्हारा एक्साइटमेंट देखना है। यस शुरू करें। Yes let's start now. हाँ जी शुरू करते हैं। ओके यस, तुम्हारा अटेंडेंस मेरे को बहुत जरूरी है यार, ठीक है। आइए जी। हाँ संडे को टेस्ट नहीं होता ना, because क्या होता है ना, संडे को आप लोग ऑफलाइन क्लासेस चलता है, तो संडे को मैं छुट्टी देता हूँ बच्चों को, है कि नहीं? ओके चलो सो शुरू करें। शुरू करने से पहले ये बता दूं शाम को 6 बजे आज क्या है। आज शाम को 6 बजे 6 बजने वाला है, तो 6 बजे तो अपन एनिमल किंगडम के करने वाले हैं 270 एमसीक्यूज। 270 एमसीक्यूज 6 बजे करने वाले हैं। एनिमल किंगडम एकदम मुंह जबानी याद कर लेना भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, पार्टी वोटी नहीं है। ओके चलो यार, सो पहला सवाल तुम्हारे स्क्रीन के सामने, फोकस करो, अब कोई बातें नहीं करेगा यार। ओके कोई बातें नहीं करेगा। हाँ मैंने एनसीईआरटी रीडिंग के बारे में बता दिया, वो कब, कल, कल तुम्हारी होगी जी मनोज, कल होगी। चलो, which animal group is exclusively marine? बेटा कौन सा एनिमल ग्रुप जो है वो आपका एक्सक्लूसिवली मराइन है? कौन सा एनिमल ग्रुप है जो कि एक्सक्लूसिवली मराइन है बताओ? एकाइनोडर्माटा, किफालोपोडाटा और टीनोफोरा। अब बताओ इसमें से कितने वो फाइलम है, इस, इसमें से कौन सा सब फाइलम है जो कि मराइन है? यहां पर मैंने क्वेश्चन बनाया हुआ था, देखो ये दोनों आपका फाइलम होता है, ये दोनों आपका फाइलम होता है, लेकिन किफालोकोडेटा आपका सब फाइलम होता है।
ये ध्यान रखना, ये आपका किफेलोकोडाटा। आगे को और बढ़ो। अब stamen in the angiosperm is homologous to which body part in the gymnosperms and pteridophyte. देखो बेटा, हम लोग एंजियोस्पर्म में स्टेमन वर्ड यूज करते हैं फॉर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, वहीं जिम्नोस्पर्म्स और टेरिडोफाइट में अपन क्या यूज करेंगे? आपको होमोलोगस पूछा हुआ है। हम लोग यूज करते हैं माइक्रोस्पोरोफाइल, वो लीफ जो कि स्पोर्स बियर कर रहे हैं। ये सवाल कैसा लगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, माइक्रोस्पोरोफाइल कहते हैं इसको। अगला सवाल सुनो जी। अब in the given below diagram discovery of penicillin antibiotic is related with which organism. अगर आपको याद होगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसके ऊपर काम किया था? स्टेप्लोकोकाई, स्टेप्लोकोकाई। तो वो कौन से क्लास ऑफ बैक्टीरिया में आता है बच्चों? वो आता है कोकस क्लास ऑफ बैक्टीरिया में, ओके, जो कि आपका स्फेरिकल होता है। ए, कैसा लग रहा है सवाल? मजा आ रहा है? आगे क्या और सुनो। अब बच्चों कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा फॉर द गिवन फिगर? यार पहले ये बताओ कि डायग्राम कौन से फेज को रिप्रेजेंट कर रहा है? ये डायग्राम कौन से फेज को रिप्रेजेंट कर रहा है? क्या ये मेटाफेज को रिप्रेजेंट कर रहा है? ये मेटाफेज को रिप्रेजेंट कर रहा है। और मेटाफेज में होता क्या है बच्चों? क्या होता है? पक्का बी हो जाएगा, आ जाओ। So chromosomes are moved to the spindle equator and get aligned along the metaphasic plate through a spindle fiber to both the poles. Yes, so B would be the correct option जी। अच्छा, साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स किसमें बनता है यार? ये तुम्हारा प्रोफेज वन में बनता है क्या? ऑफ मियोसिस वन, ये मियोसिस वन में आपका बनता है जी। अच्छा यार, सेंट्रोमियर और क्रोमेटिड स्प्लिट कब करते हैं? इनकी सेपरेशन किसमें होती है जी? एनाफेज में होती है। ये ब्रेकअप वाला फेज है आपका एनाफेज, ये याद रखना। अगला सुनो जी बच्चों, कौन सा यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट है? करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है यार? एनिमल किंगडम से क्वेश्चंस है यार। Body symmetry is the basis of classification. क्या सिमेट्री के बेसिस पे हम लोग ने ऑर्गेनिजम्स को फाइलम के अंदर क्लासिफाई किया है? यस, आ जाओ। नहीं, वन नहीं होगा। All member of animals are multi cellular. देखो किंगडम एनिमेलिया का फीचर है कि सारे के सारे एनिमल्स हमारे मल्टी सेल्यूलर होंगे। अब division of labour start from the Ctenophora, क्या? बिल्कुल भी नहीं, ये पॉरीफेरा से हमें देखने को मिलता है डिवीजन ऑफ लेबर्स। आ जाओ, एनालिड्स है ना बाइलेटरल सिमेट्री शो करती है, ये पहली वो फाइलम है जो कि बाइलेटरल सिमेट्री आपकी शो करती है बच्चों। सो क्या होगा, ए बी और डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। कैसा लगा ये क्वेश्चन? बढ़िया, मजा आ गया। आगे की ओर बढ़ो, सुनो यार, hypodermis in the dicot stem. बच्चों डाइकॉट स्टेम में जो हाइपोडर्मिस है वो किनसे मिलके बनता है?
ओके, डाइकॉट स्टेम में हाइपोडर्मिस किनसे मिलके बनता है, जल्दी बताओ। ये स्क्लेरेनकाइमेटस होगा या कॉलेनकाइमेटस होगा? बेटा कॉलेनकाइमेटस। अच्छा, स्क्लेरेनकाइमेटस किसके अंदर होगा? स्क्लेरेनकाइमेटस किसके अंदर होगा गुरु? ये होगा मोनोकॉट स्टेम में। ओके, मोनोकॉट स्टेम में। डन। अगला क्वेश्चन जी बच्चों, how many mitotic divisions occurs in the cell of the root tip to form the 354 cells? अगर मुझे 354 सेल्स बनाना है तो कितना मुझे माइटोटिक डिवीजन करना पड़ेगा? मैं फॉर्मूला लगाऊंगा n minus one का। N का मतलब क्या है? N का मतलब क्या है? Number of mitotic division equal to the given number of the cells, है ना, minus one. So 354 minus one is equal to 353। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। सवाल आपको एग्जामिनर क्या पूछ रहा है वो याद रहना चाहिए कि कितना माइटोटिक डिवीजन लगेगा इतने सेल्स को बनाने के लिए। और माइटोटिक डिवीजन तुम्हारा क्या होता है? इक्वेशनल डिवीजन होता है। डन, याद रहेगा। आ जाओ जी। अब बच्चों एनाफेज वन में क्या होता है? यार एनाफेज वन में क्या होता है? एनाफेज वन में, एनाफेज वन में दिमाग लगाओ एक बारी। एनाफेज वन में मस्त क्वेश्चन है ये, देखो देखो देखो। हम्म यार जो क्रोमो क्रोमोसोम्स है वो तुम्हारे रिस्पेक्टिव पोल्स पर पहुंच जाते हैं क्या? यस, होमोलोगस क्रोमोसोम यहां पे सेपरेट होता है। एनाफेज वन में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं। अगर वो सेपरेट होंगे तो क्या होंगे? वो तुम्हारे रिस्पेक्टिव पोल पर पहुंच जाएंगे क्या, बताइए? लेकिन क्या सिस्टर क्रोमैटिड अभी सेपरेट हुआ है सेंट्रोमियर से? नहीं, वो आपका एनाफेज टू में होता है। याद रखना ये सवाल नीट में आता ही आता है कि एनाफेज वन में क्या होता है, होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं और एनाफेज टू में तुम्हारे सिस्टर क्रोमैटिड आपके अलग होते हैं। याद रहेगा? या बहुत ही प्यारा सवाल था ये। ओके, आइए किया आगे की ओर बढ़ते हैं। Function of which of the following is not known to the organism. हमें किसका फंक्शन नहीं पता और हम इसे क्या कहते हैं बच्चों? हम इन्हें क्या कहते हैं? देखो लेक्टिन का फंक्शन नहीं पता है, रिशीन, मॉर्फिन का फंक्शन नहीं पता है, ये सब तुम्हारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट हैं, ये सब तुम्हारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट कहलाते हैं। यस, अगला सवाल, in the leaf, in the leaves a bud is present in the axial of petiole. अब बताओ किसमें तुम्हारे पास, कौन से लीफ में उनके एक्सियल्स में आपको बर्ड मिलेगा? वो कौन से लीव्स है, कौन से टाइप के लीव्स में तुमको उनके एक्सियल्स में बर्ड मिलेगा? सिंपल लीफ में और कंपाउंड लीफ में मिलेगा। क्या लीफलेट के एक्सियल्स में मिलेगा क्या? समझो ये तुम्हारे पास लीफलेट है। क्या इनके एक्सियल में मिलेगा बड? कभी भी नहीं मिलेगा। सो तुम्हारा सी ऑप्शन गलत हो जाएगा बच्चों, आपका ए और बी यहां पे करेक्ट होगा। This question is also very very important from the morphology of flowering plant. लिखा हुआ है एनसीईआरटी में लाइन, आगे की ओर बढ़ो जी। अब मोनोकॉट, आहा बड़ा मस्त सवाल है। ये मोनोकॉट किसको रिप्रेजेंट करता है, मस्कीडिया किसको रिप्रेजेंट कर रहा है और एंजियोस्पर्म किसको रिप्रेजेंट करता है? ये तुम्हारे चैप्टर नंबर वन से जो टेबल है ना, वहां से सवाल निकाला हुआ है। अभिषेक कल से शुरू हो रही है ना, बताया ना आपको। सुनो यार, दिमाग लगाओ बच्चों, मोनोकॉट क्लास होता है क्या? मस्कीडिया फैमिली है और angiosperm is a division. D वाला कौन है? वंदना, डी नहीं होगा बेटा। हम्म देखो, और एनिमल्स के लिए अपन क्या यूज करते हैं बच्चों? एनिमल्स के लिए हम लोग फाइलम यूज करते हैं और प्लांट के लिए भी यूज अ डिवीजन। आगे की ओर बढ़ो। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The junction between the motor neuron and the sarcolemma of the muscle fibre is called. Locomotion and movement से क्वेश्चन है, क्या कहोगे तुम इसको बच्चों? इसे हम लोग मोटर एंड प्लेट कहते हैं। जो जंक्शन बनता है ना आपके पास मोटर न्यूरॉन और सार्कोलेमा के बीच में, उसे अपन मोटर एंड प्लेट कहते हैं बच्चों। डन है। अगला सवाल सुनो यार, which type of curve is obtained when the percentage saturation of haemoglobin with oxygen is plotted against the PO2? हमें कैसा कर्व मिलता है? हमें एक कैसा कर्व मिलता है बताओ बेटा? अपने को सिग्मॉइड कर्व मिलता है, हमें सिग्मॉइड कर्व मिलता है जी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों। अगर यहां पे वो PCO2 अगर लिख देता और ऑप्शन में अगर नन ऑफ दिस रहता ना, तुम्हारा आंसर नन ऑफ दिस पे जाएगा, because अपन ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व बनाते हैं, ऑक्सीजन के रेस्पेक्ट में अपन डिसोसिएशन करवा रहे हैं, याद रखना। अब बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, exchange of O2 with CO2 by simple diffusion over their entire body surface occurs in. वो कौन से ऑर्गेनिज्म है जहां पे सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा तुम्हारे पास एक्सचेंज चल रहा है गैसेस का? बताइए, दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ, क्या होगा वो बच्चों? वो तुम्हारे लोअर इन्वर्टिब्रेट्स है क्या, जैसे कि स्पंजेस हो गए, प्लेटफॉर्म हो गया और तुम्हारे सिलेंट्रेटा हो गया। ये तुम्हारे हायर इन्वर्टिब्रेट्स नहीं होंगे, लोअर। और यहाँ पे इसने ओनली देके काम बिगाड़ दिया है। स्पंजेस, प्लेटफॉर्म और सिलेंट्रेटा ये लोग सिंपल डिफ्यूजन आपका करते थ्रू दी बॉडी सरफेस, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन बच्चों, correct route through which a pulse making impulse travels in the heart. यार कैसे ट्रैवल करता है इंपल्स? इंपल्स कैसे ट्रैवल करता है? टेक योर टाइम. तुम्हारा एक ऑप्शन से तुम्हारा आंसर आ गया है। एसए नोड से एवी नोड के पास जाएगा, एवी नोड से बंडल ऑफ his Purkinje fibre और उसके बाद तुम्हारे हार्ट के मसल्स में पेनिट्रेट कर जाएगा।
आइए, यस, मजा आ गया। अगला क्वेश्चन सुनो जी। अब ये नीट 2023 में ऐसे सवाल आए थे। Formation of meristem, interfascicular cambium and cork cambium from a fully differentiated parenchyma cell. Parenchyma cell से ये लोग बने हुए हैं। They are the example of, ये किसके एग्जांपल्स हैं? ये डी डिफरेंशिएशन के एग्जांपल है। ये रिगेन कर रहे हैं कि लॉस कर रहे हैं? They are losing their capacity. Yes, मजा आ गया। अगला क्वेश्चन, अच्छा, expanded petiole perform the photosynthesis in, इसे फाइलोक्लैड कहेंगे या फाइलोड कहेंगे? दिमाग लगाओ बच्चों। एक्सपांड मतलब पेटियोल फोटोसिंथेसिस कर रहा है, लीफ तुम्हारा शॉर्ट है कि लॉन्ग है? यहाँ पे लीफ छोटा हो चुका है। ये एग्जांपल आपका ऑस्ट्रेलियन अकेशिया का, इसे फाइलोड कहते हैं, फाइलोड कहते हैं। डन। अच्छा यार, रेसिड्यूअल वॉल्यूम आरवी क्या होता है? आरवी अमाउंट ऑफ एयर जो कि तुम्हारे लंग्स से बचा आफ्टर the force expiration के बाद। अब रेसिड्यूअल वॉल्यूम किसके इक्वल है? दिमाग लगाओ। हाँ, आज पेपर ही वैसा सेट किया है। It is a greater than the tidal volume. अब थोड़ा दिमाग लगाते हैं यार, यार वाइटल कैपेसिटी के तो भैया ग्रेटर नहीं होगा, होगा नहीं। अब टाइडल वॉल्यूम कितना होता है? 500 ml होता है, ओके, और रेसिड्यूअल वॉल्यूम होता है 1100 ml। तो ये तुम्हारे पास टाइडल वॉल्यूम से ज्यादा होगा ना, और इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम से ग्रेटर होगा क्या? बिल्कुल भी नहीं। ये तुम्हारा 2500 होता है, 3000 ml। कैसा लगा ये? कैसा लगा सवाल? बढ़िया लगा? यस, आगे की ओर बढ़ो जी। अब यार कौन सा यहां पर बच्चों इनकरेक्ट मैच है? बड़ा मस्त क्वेश्चन है, टेक your time. यहां पे तुम गलती करोगे, यहां पे आप लोग गलती करोगे, देख लेना, मैक्सिमम बच्चे यहां पे गलती करेंगे। कौन सा इनकरेक्ट मैच है बच्चों? क्या सी होगा? क्यों सी होगा? यार आपको ये तो पता ना कि सेल फरो का फॉर्मेशन किसमें होता है बच्चों? फरो का फॉर्मेशन एनिमल सेल्स में होता है और सेल प्लेट का फॉर्मेशन प्लांट सेल में होता है। अब जो सी पेन है, जो सी तुम्हारे पास फैन है, ये सिलेंट्रेट है क्या? ये तुम्हारा एनिमल है और एनिमल में ना फरो बनता है, ना ही कि प्लेट बनता है। बहुत सारे बच्चे बी बोलेंगे। बच्चों पॉरीफायरा तुम्हारा रेड अलगे होता है, प्लांट है ना, और प्लांट में सेल प्लेट बनेगा। सवाल समझे आप लोग? सवाल नहीं समझे? हाँ जी गीतिका चल रहा है यार, तेरी क्लास is going on, ऐसा स्पैम मत करो प्लीज, ओके ठीक है। अगला क्वेश्चन जी, classification of amino acids are done on the basis of, यार अमीनो एसिड का क्लासिफिकेशन किसके बेसिस पर करते हैं? ऑन the basis of, अब अमीनो एसिड में तुम्हारे ग्लाइसिन हो गए, एलेनिन हो गए, सीरीन हो गए, हम लोग क्या देखते हैं? वेरिएबल आर ग्रुप देखते हैं क्या? यस सर, हम लोग यहाँ पे position of nature of R group देखते हैं। अगर आर की जगह पे अगर एच लग जाए, नाम क्या हो जाएगा? ग्लाइसिन हो जाएगा। अगर सी एच थ्री ग्रुप लग जाए, नाम क्या हो जाएगा? एलेनिन हो जाएगा। अगर सी एच टू ओ एच लग जाए, नाम क्या हो जाएगा? सीरीन हो जाएगा।
यस, अगला क्वेश्चन जी। अब अब थोड़ा सा स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस करते हैं, वार्म अप हो चुका है। Okay, ready with the statement वाले क्वेश्चंस, आ जाओ बच्चों। Ribs are included in the axial skeleton. Ribs axial skeleton का पार्ट है। Ribs are of three types, true, false and तुम्हारे फ्लोटिंग रिब्स। बच्चों क्या तुम्हारा दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है क्या? ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। रिब्स जो है वो एक्सियल स्केलेटन का पार्ट होता है, अपेंडिकुलर का पार्ट कभी भी नहीं होता। Very important question, done. अगला सवाल सुनो क्या कह रहा है। Statement two, first step in the urine formation is a secretion. भाई जरूरी है ना, सिक्रीशन ही तो करना है। Urine formation involve the three main process, namely glomerular filtration, reabsorption और तुम्हारा सिक्रीशन। क्या होगा? <coughs> डी होगा। कान के नीचे बजाऊंगा मैं तुम्हारे, कान के नीचे बजाऊंगा। पहला स्टेप तुम्हारा क्या होता है? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, जिसको अपन अल्ट्रा फिल्ट्रेशन भी कहते हैं। स्टेटमेंट वन गलत हो गया, स्टेटमेंट टू तुम्हारा सही है, है कि नहीं? पहला स्टेप तुम्हारा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है, जिसको अपन ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन भी कहते हैं। तो स्टेटमेंट वन तुम्हारा गलत है और स्टेटमेंट टू आपका सही है बच्चों, है ना। आइए जी, अब स्टेटमेंट वन, मेलस, इनकस और स्टर्नम, ध्यान से, they are collectively called the ear ossicles. Middle ear, each middle ear, हर एक मिडल ईयर में तीन टाइनी बोन्स होते हैं क्या? मेलस, इनकस और तुम्हारा स्टर्नम। क्या होगा? बी होगा। कान के नीचे बजाऊंगा तुम्हारे मैं। Option number A would be the correct. गलती कर रहे हो बस। मेलस, इनकस और स्टेप्स होता है गुरु, है ना, स्टेप्स होता है, ना ही कि स्टर्नम होता है। हाँ तो अच्छा, कोई डी पे भी टिक कर रहे हैं, है स्टर्नम में कान फिट करोगे अब। अच्छा, what is a similar meaning word for the depolarization? या डीपोलराइजेशन के लिए अपन एक और एक वर्ड यूज करते हैं, वो वर्ड को बताओ, वो वर्ड कौन सा है? वो वर्ड होगा आपका साइस्टॉल। एक और एक वर्ड हम लोग यूज करते हैं, इसी के लिए अपन वर्ड यूज करते हैं कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। अगला जी, अब ये सवाल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान से सवाल सुनिएगा। Which of the following statement is a correct about the cytosine and thymine? Cytosine और थाइमीन के लिए कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट होगा? टेक your time, दिमाग लगाओ। क्या बच्चों ये दोनों तुम्हारे आरएनए में मिलेगा? बिल्कुल नहीं, because thymine तुमको ओनली डीएनए में मिलता है। ओके, अच्छा ये साइटोसिन और थाइमीन तुमको डीएनए में मिलेगा, ये करेक्ट है। बच्चों ये दोनों तुम्हारे हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड होते हैं क्या? लेकिन ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल नहीं है।
है ना, ये तुम्हारे नाइट्रोजनस बेस है ना, तो ये तुम्हारा बी और C would be the correct statement. कैसा लगा ये क्वेश्चन? इसके ऊपर एक, एक और एक मैंने इस क्वेश्चन को तोड़ा हुआ है, अभी आगे आएगा। हम्म, अब ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। Which of the following statement regarding the condition for expiration. बेटा एक्सपिरेशन कराने के लिए क्या कंडीशन तुम रखोगे? अगर मुझे एक्सपिरेशन करवाना है, what would be my condition? पहला, मुझे डायफ्राम का रिलैक्सेशन करवाना पड़ेगा, यस सर। क्या डायफ्राम का रिलैक्सेशन होगा? Yes sir. कॉन्ट्रैक्शन तुम्हारा इंस्पिरेशन में होता है। Relaxation of external intercostal muscles, okay yes, ये ध्यान रखना है आपको। तो ये ए और सी जो है ना, that will be your correct. Contraction नहीं होता है जब तुम लोग एक्सपिरेशन कर रहे हो, डायफ्राम रिलैक्स करेगा और रिलैक्सेशन होता है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल का। अब एग्जामिनर जो है ना, एनटीए वाले इसको स्टेटमेंट में डाल सकते हैं इस क्वेश्चन को। हिमांशु टेलीग्राम पे मिल जाएगा। आ जाओ जी। अब mineralocorticoid, melatonin, TSH and oxytocin, दिमाग लगाओ, हाँ मजा आ रहा है। देखो तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड में क्या हो जाएगा जी, ये तुम्हारा एड्रिनल कॉर्टेक्स सिक्रेट कर रहा है, melatonin pineal gland, okay, TSH anterior pituitary और ऑक्सीटोसिन जो है ना वो तुम्हारा पोस्टीरियर पिट्यूटरी आपका हो जाएगा जी। डन है आपका option number A would be the correct statement. क्या मजा आ गया सभी को? क्या यहां पे सभी को क्लियर हो गया? This question is very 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 important, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला सवाल सुन लो जी। अब two comma four D, ABA, ethylene और गिब्रेलिक एसिड, करो मैच दी कॉलम। यार टू कॉमा फोर डी क्या है, सिंथेटिक ऑक्सीन है क्या? तो वीड फ्री लॉन्स के लिए अपन यूज करेंगे। एबीए तुम्हारा स्ट्रेस हार्मोन होता है, इथिलीन तुम्हारे पास राइपनिंग में हेल्प करेगा और गिब्रेलिक एसिड आपका बॉल्टिंग करेगा, इंटरनोड का इलोंगेशन करवाता है। किसके अंदर? शुगर केन के अंदर। आ जाओ जी, अगला क्वेश्चन जी। अब select the correct sequence of the formation of the given intermediate of the Krebs cycle. या जो इंटरमीडिएट्स बनते हैं उसका करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा? जो इंटरमीडिएट्स आपके बनते हैं उसका करेक्ट सीक्वेंस पहले क्या बनेगा? पहले सक्सिनेट बनेगा। देखो याद करने का तरीका है, सजन मेरे एफएम पर मिले, सजन मेरे एफएम पर मिले, ऐसे याद कर सकते हो तुम। सक्सिनेट, फ्यूमरेट, मैलेट और लास्ट में तुम्हारा ऑक्सैलो एसिटेट बनता है। ओके, तो सक्सिनेट, एफएम और तुम्हारे oxalo acetic acid. This is very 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 important question. अच्छा, ये जितने भी कंपाउंड है वो कितने कार्बन कंटेनिंग है बच्चों? ये सारे कंपाउंड तुम्हारे चार कार्बन कंटेनिंग है, याद रखना। क्या बात है। अब रेस्पिरेटरी कोशेंट डिपेंड्स अपॉन, जो आरक्यू वैल्यू है वो किस पर डिपेंड करती है?
सोचो थोड़ा, दिमाग लगाओ। थर्टी का क्या होगा? थर्टी का डी नहीं होगा, ए होगा ना। हम लोगों ने कौन सा सबस्ट्रेट यूज किया है रेस्पिरेशन में? अगर बच्चों अगर हम कार्बोहाइड्रेट्स को यूज करेंगे तो आर की वैल्यू क्या आएगी? वन आएगी। प्रोटीन को यूज करेंगे तो 0.9 आएगी, फैट को यूज करेंगे तो 0.7 आएगी, ऑर्गेनिक एसिड को अगर मैं यूज करूंगा सो मोर देन वन आएगी। यस, आ जाओ जी। अब which of the following is a correct match with reference to photosynthesis? बच्चों फोटोसिंथेसिस के रेफरेंस में करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा? टेक योर टाइम, बताओ। अब मेम्ब्रेन ऑफ स्ट्रोमा जो है, stroma PS2 present in the lamella, ना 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 ना, PS1 मिलता है, 2 नहीं मिलता है। अच्छा, जेड स्कीम तुम्हारा लाइट रिएक्शन का पार्ट है कि डार्क रिएक्शन का पार्ट है? सर ये लाइट रिएक्शन का पार्ट है, करेक्ट है। फोटोफॉस्फोराइलेशन तुम्हारा कीमो हाइपोथेसिस होता है क्या? कीमो, अच्छा केमी हाइपोथेसिस नहीं होता है, कीमो ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस वो होता है। ये तुम्हारा कीमो ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस होता है। कौन था वो? डी वाला। गलती कर बैठे हो। फोटोफॉस्फोराइलेशन तुम्हारा कीमो ऑस्मोटिक होता है, केमी हाइपोथेसिस नहीं होता है, याद रखना। अब थोड़ा फ्रॉग के ऊपर क्वेश्चंस कर लेते हैं। How many matchings are incorrect with reference to the frog? Frog के रेफरेंस में कितने तुम्हारे गलत हैं? फ्रॉग के रेफरेंस में नहीं, यही गलती होता है जूही, ऐसे गलती नहीं करना है। सुनो, क्या नेक प्रेजेंट है? नेक आपका एब्सेंट है। क्या फ्रॉग तुम्हारा हर्बीवोरस होता है? फ्रॉग तुम्हारा कार्निवोरस होता है, ठीक है। आरबीसी क्या न्यूक्लिएटेड है? Yes sir. इनका एक्सिडरी वेस्ट क्या होता है? आपका यूरिया होता है। अच्छा, हाइबरनेशन जो होता है वो तुम्हारा क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करेगा, मतलब क्या, जब विंटर स्लीप होगा तो ये स्किन से रेस्पायर करते हैं, करेक्ट है। इसका मतलब तीन स्टेटमेंट तुम्हारा इनकरेक्ट है। क्या आपको पूछा है कि इनकरेक्ट कितने हैं यहाँ पर? पेपर ठीक लग रहा है, सेटिस्फैक्टरी पेपर लग रहा है, नीट वाला फीलिंग आ रहा है? अच्छा बच्चों, बाईवेलेंट या टेट्राड वो कौन से फेज में बनता है मियोसिस के? बाईवेलेंट और टेट्राड, बाईवेलेंट और टेट्राड पक्का बेटा जाइगोटिन, ओके जाइगोटिन, यहां पे गलती मत करो। सी तुम क्यों सी पर टिक कर रहे हो यार? हाँ आ जाओ। अब ये डायग्राम किसका है बच्चों? क्या ये गोल्गी बॉडी का डायग्राम है? क्या ये गोल्गी बॉडी का डायग्राम है? सवाल कह रहा है कि which of the following are the correct statement for the given diagram. क्या ये बच्चों power house of the cell है? हैं? नहीं, वो माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ये सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेलीज है, वो क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया होता है। सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड है, यस सर। क्या ये तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ प्लांट और एनिमल में मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, सारे यूकैरियोट्स में मिलता है, ऑल यूकैरियोट्स।
अच्छा, ये एंडोमेम्ब्रेन का पार्ट है क्या? यस सर। तो सी और ई जो है ना वो तुम्हारा करेक्ट हो जाएगा। अच्छा तुम तो ऐसे एलिमिनेट कर सकते हो ना, तुमने ए से तुम एलिमिनेट कर दोगे। अगला क्वेश्चन बच्चों, कॉकरोच में कितने स्पाइरिकल्स मिलता है और ये स्पाइरिकल्स किसमें हेल्प करेगा? अब कितने बच्चे कंफ्यूज हो गए? कंफ्यूज हो गए कि मैक्सिमम बच्चे। आपको टोटल वन नहीं, वन नहीं, आपको टोटल नंबर पूछा है तो टेन का पेयर मिल रहा है ना, दस पेयर मिला तो कितना हो गया वो ट्वेंटी हो गया ना। अगर एग्जामिनर पेयर के बाद में, पेयर के फॉर्म में पूछे तो तुम्हारा टेन पेयर होगा, लेकिन अगर पूछे कि टोटल नंबर ऑफ स्पाइरिकल्स कितने होंगे तो ट्वेंटी, आपके पास ट्वेंटी हो जाएंगे। और ये तुम्हारा रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। मजा आ गया? कितने लोग गलत हुआ सवाल? गलती मत करना अगली बारी। अच्छा, कौन सा यहां पे करेक्ट मैच होगा बच्चों? Which of the following is a correct match? यहां पे करेक्ट मैच कौन सा होगा जी? दिमाग लगाओ। एस्कैरिस किंग क्रैब? हाँ नहीं नहीं नहीं, एस्कैरिस किंग क्रैब कैसे हो गया यार? अच्छा, लिमलस तुम्हारा लिविंग फॉसिल, मेरे को सदमा आ गया यार। एस्कैरिस तुम्हारा राउंड वॉर्म होता है ना, वो तुम्हारा राउंड वॉर्म होता है। ओके, लिमलस तुम्हारा किंग क्रैब कहलाएगा ना, लिमलस भी। आगे बढ़ो बच्चों। अब ये सवाल है ना, मैंने ना सैटरडे को है ना ये ऑप्शन एक गलत हो गया था 184 का, मैंने ना सी पर टिक कर दिया था, उसी को रेक्टिफाई करने के लिए मैंने सवाल लाया है। In the pteridophyte male and female sex organ क्या होगा? मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन आपका एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम। जल्दबाजी में गलत हो गया था हमारा एक 184 का, सी पर मैंने टिक कर दिया था, याद रहेगा। टेरिडोफाइट्स में मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन को अपन एंथ्रीडियम या आर्चिगोनियम कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लो, क्या हो रहा है यार। अब बच्चों कौन सा स्टेटमेंट यहां पे करेक्ट है? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? दिमाग लगाओ, correct statement. Mesophyll tissue is ground tissue of the leaf, correct है। जो ब्यूलीफॉर्म सेल्स होते हैं वो वाटर के लॉसेस को प्रिवेंट करेगा, यस सर। स्पॉन्जी पैरेन्काइमा आपका डाइकॉट लीफ में प्रेजेंट होता है। ऑल ऑफ this clear है? अगला सवाल, अब ये ऑर्गेनिज्म किसके से एसोसिएटेड है? ये डायग्राम, ये डायग्राम किनसे एसोसिएटेड है? Take your time. Lavisha बताओ क्या होगा ये? देव क्या होगा ये? डी, डी बिस्लरी है ना, पूरा पूरा सर धो दूंगा तुम्हारा इससे मैं। यार ये फ्लैजिलेटेड बैक्टीरिया है ना, इसे स्पाइरल कहते हैं ना, ये तुम्हारा स्पाइरलम है। अच्छा बच्चों कौन सा स्टेटमेंट यहां पे ट्रू होगा नाइट्रोजनस बेस को लेकर?
यार नाइट्रोजनस बेस को लेकर कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है बच्चों? Nitrogenous base is a type of heterocyclic compound, ये करेक्ट है। अच्छा, pyrimidine of all the nucleic acid are same and purine may differ. नहीं सर, प्यूरिन सेम होता है। प्यूरिन क्या होता है? प्यूरिन में तुम्हारे पास कौन कौन आएगा? प्यूरिन में ए जी एडेनिन और गुएनिन, जो कि आरएनए डीएनए में दोनों में कॉमन है, लेकिन पिरिमिडिन में तुम्हारे पास कौन कौन आता है? कट, साइटोसिन, यूरासिल और थायमीन। गलती कर बैठे हो तुम लोग। Among purine RNA has a uracil. बेटा प्यूरिन के पास यूरासिल होता है क्या? यार ये पिरिमिडिन होगा ना। Option one will be the correct, D नहीं होगा। कितने लोग गलती कर दी हो यार? देखो याद रखो, प्यूरिन्स में तुम्हारा कौन आएगा जी? प्यूरिन्स में एडेनिन और गुएनिन आता है, और पिरिमिडिन्स में कौन आएगा जी? कट, साइटोसिन, यूरासिल और थायमीन। समझ में आ गए आप लोग? क्या क्लियर हो गया? अब अगली बारी गलती ये सवाल नहीं होना चाहिए, ये सवाल अगली बारी गलती नहीं होना चाहिए। अगला question, which one of the following statement are correct regarding the reaction centre? बच्चों रिएक्शन सेंटर के लिए कौन सा करेक्ट होगा? Reaction centre, reaction centre is a single chlorophyll A molecule. Yes correct है ये। रिएक्शन सेंटर अलग अलग होता है क्या अलग अलग फोटो सिस्टम में? सेम नहीं हो सकता, आपका दोनों फोटो सिस्टम में अलग अलग होता है। Reaction centre is form by the accessory pigment, नहीं sir, one molecule of chlorophyll A. So आपका option number D would be the correct. अगला क्वेश्चन बच्चों, कौन सा यहां पे स्टेटमेंट करेक्ट है? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है यहाँ पे? Take your time. यार एवी नोड को अपन पेस मेकर नहीं करते, एसए नोड को पेस मेकर कहते हैं। Atrial systole causes a thirty percent ventricular filling, correct है। अब जो कार्डियक आउटपुट है वो किस पर डिपेंड करेगा? वेंट्रिकुलर फीलिंग पे डिपेंड करता है क्या? हाँ जी, कि वेंट्रिकल्स में फीलिंग कितनी हो रही है ब्लड की। अब blood pumped during a cardiac cycle is called a cardiac output. इसे कार्डियक आउटपुट कहते हैं क्या? इसे स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, इसे स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। ऐसा एक मेरा गट फीलिंग पता क्या कह रहा है, शायद NEET 24 में ये हो सकता है। तो हार्ट फेलियर, कार्डियक अरेस्ट या कल वाले पेपर के लिए मैंने एक सवाल बनाया और स्ट्रोक वॉल्यूम, इन सभी के डेफिनेशंस पढ़ के जाना, ये लोग कंफ्यूज करवाएंगे बच्चों। ऐसा कर सकते हैं ये लोग, क्वेश्चन बन सकता है ऐसा। अगला, अच्छा कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है बच्चों? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? यार फाइब्रिनोजेन जो है वो ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करेगा नहीं, एल्बुमिन करता है। फाइब्रिनोजेन क्या करेगा? डिफेंस मैकेनिज्म में हेल्प करेगा। चलो, ग्लूकोज हमारा प्रेजेंट होता है प्लाज्मा में, सीरम कभी क्लॉट नहीं करेगा, और लिम्फ भी एक प्रकार का कनेक्टिव टिश्यू होता है, है कि नहीं? यस। ऑस्मोटिक प्रेशर को कौन मेंटेन कर रहा है आपके पास? एल्बुमिन।
क्लियर है? आइए जी, तो सी और डी। आपको इन तीनों का फंक्शन याद है? ओके, फाइब्रिनोजेन किसमें हेल्प करेगा? डिफेंस मैकेनिज्म में, और एल्बुमिन ऑस्मोटिक बैलेंस में। एक और एक, एक का नाम बताओ कौन है? एक, एक और है, एक और है। मैंने, मैंने यहां पे गलती किया, क्या गलती किया जी? फाइब्रिनोजेन डिफेंस मैकेनिज्म में हेल्प नहीं करता, ग्लोबुलिन करता है, है ना। फाइब्रिनोजेन जो है ना वो तुम्हारे पास आ, क्या कहते हैं, क्लॉटिंग में हेल्प करेगा, समझे? और तुम कह भी रहे हो, तुम मान भी रहे हो बात को। मैं फिर कह रहा हूं तुमको अपने कॉन्सेप्ट पे बहुत क्लैरिटी रखना पड़ेगा, ऐसे एग्जामिनर तुमको चमकाता है। क्लियर है? तो याद करने का तरीका क्या है जी? जीडी, ओके, एओ और तुम्हारा फेसबुक, फेसबुक एफसी। ओके, चलो अब रीड केयरफुली और कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है यार, केयरफुली पढ़िए और कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। करेक्ट, जो जक्टा मेडुलरी नेफ्रॉन है it has a small Henle's loop, नहीं, हेनलीज लूप बहुत बड़ा होता है जिससे कि वो कंसंट्रेटेड यूरिन बनाता है जी। ओके, आ जाओ अगला जी। PCT and DCT are situated in the medulla of the kidney. ये कहां पे है बच्चों? पीसीटी और डीसीटी ये कॉर्टेक्स रीजन में मिलेगा ना। मेडुला में कौन डिपेंड है? मेडुला में कौन डिपेंड है? Loop of Henle's. अब glomerulus encloses the Bowman's capsule, ये बात सही है? ना ना ना, उल्टा हो गया ना। बोमेन्स कैप्सूल के अंदर तुम्हारे ग्लोमेरुलस हैं, सी भी नहीं होगा इसका आंसर। जो असेंडिंग हेनलीज लूप है वो आगे चल के क्या बनाएगा? ओके, डीसीटी। क्या एग्जामिनर यहां पे कंफ्यूज करा सकता है? क्या बच्चों एग्जामिनर इस क्वेश्चन में कंफ्यूज करा सकता है क्या बच्चों को? हाँ सर। ओके, अरे मैं किसी को प्रायोरिटी नहीं, मैं सारे बच्चों को प्रायोरिटी देता हूं बच्चों। अब which of the following statement is correct for the chemo osmosis? Chemo osmosis के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा बताओ? कीमो ऑस्मोसिस के लिए क्या हुआ रिया, डर क्यों हो यार? मस्त करो यार, मस्त क्वेश्चन है ये, पढ़ो। पीटर मिचेल ने इसको प्रपोज किया था, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा? देखो स्ट्रोमा में क्या होता है बच्चों, प्रोटॉन की कमी होती है क्या? कमी होती है, सारा प्रोटॉन गया कहां पे? ल्यूमन में आ गया। सो ल्यूमन में क्या होगा जी, प्रोटॉन तुम्हारे बहुत ज्यादा होंगे जी। अच्छा, अब decrease in the pH in the stroma, ये भी करेक्ट होगा सर। ये क्यों करेक्ट होगा? Sorry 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 sorry, stroma का पीएच तो इंक्रीज होगा ना, इंक्रीज होने का मतलब है वो अल्कलाइन बनता चले जाएगा, तो ये गलत हो गया है ना। अब conformational change of the F1 portion of the ATP synthase, F1 portion में because वही मोटर यूनिट की तरह काम करता है। आइए F0 में नहीं होता है। अब क्या यहाँ पे प्रोटॉन का फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन होता है क्या? यस। सो ए, सी और ई जो होगा ना वो आपका करेक्ट है। ये कैसा लगा है सवाल?
ये मेरा गट फीलिंग कह रहा है कि सवाल आपका ये भी बन सकता है पेपर के अंदर। This question can also be asked. आ जाओ अगला क्वेश्चन। अब असर्शन कह रहा है कि O negative blood is a universal donor, O negative blood group has a no antigen. इसके लिए तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल डोनर कहते हैं, है कि नहीं? आपका असर्शन और रीजन तुम्हारा दोनों करेक्ट है और रीजन आपका प्रॉपर्ली ओके। दर्शनी, अगर आपको कीमोऑस्मोसिस नहीं आता ना तो मेरा रेस्पिरेशन इन प्लांट का एनसीईआरटी रीडिंग मैंने थोड़े दिन पहले कराया था, दो हफ्ते पहले, जाके तुम देख सकते हो, बहुत डिटेल में पढ़ाया हुआ है। आगे बढ़ो। Assertion, in the eukaryotes mitochondria and chloroplast are a semi autonomous organelle. ऐसा क्यों है? Because mitochondria and chloroplast have its own DNA and protein synthesizing machinery. क्या ये बात सही है? तो 47 का भी A would be the correct. Then अगला सवाल सुनो जी। अब असर्शन देखो क्या कह रहा है, in the C four plant chloroplast of the mesophyll cells are more superior than the chloroplast of the bundle sheath cell. बात सही है। अब in the C four plant chloroplast of the bundle sheath cells lacks grana. NCERT की लाइन है फोटो आपका सी फोर प्लांट की। क्यों क्यों अभी ज्यादा? क्योंकि ग्रेना में ना वो लैक करता है क्लोरोप्लास्ट, इसके लिए वहां पे वो ज्यादा मिलता है। तो यहाँ पे असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट और रीजन आपका प्रॉपर्ली समझा रहा है, समझे कि मीसोफिल सेल में तुम्हारे पास ज्यादा मिलेगा as compare to bundle sheath cell, because क्यों वहां पे ग्रेना लैक कर रहा है। तो very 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 important question. अगला क्वेश्चन, क्योंकि देखो जब तुमने एनसीईआरटी पढ़ोगे ना तुम ये सब लाइन को ना बच्चा एकदम हल्के में लेके निकल लेते हो, और एनटी को पता है कि बच्चे यहाँ पे गलती कर सकते हैं, यहीं पे नचाओ उसको, इसको मार्क करना भी। हाँ, ओ नेगेटिव यूनिवर्सल डोनर होता है। Yes Vivek. Statement one, the Bakanae disease of the rice seedling are related with the ethylene discovery. Ethylene discovery, Bakanae disease. Ethylene promotes the male flowers in the cucumber and thereby increasing the yield. बताओ यार, बकेन डिजीज जो है ना वो गिबरेलिन्स का डिस्कवरी से एसोसिएटेड है, और यहाँ पे ये फीमेल फ्लावरिंग को इनिशिएट करता है। क्या होगा? सी नहीं होगा खुशबू। दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत हैं आपके, फीमेल फ्लावरिंग। अगला सवाल जी, स्टेटमेंट वन, जो कार्डियक मसल होता है बच्चों वो स्ट्राइएटेड होता है क्या इन अपीयरेंसेस? और जो कार्डियक मसल्स होता है वो इनवॉलेंट्री और न्यूरोजेनिक है क्या? वो न्यूरोजेनिक होता है? नहीं, वो मायोजेनिक होता है। ये मायोजेनिक होता है, नर्व इंपल्स से वो कंट्रोल थोड़ी ना होता है, मायोजेनिक होता है। अब कितने बच्चे यहां पे कंफ्यूज हो गए बच्चों, उनको लगा कि सर डी करेक्ट होगा इसका आंसर।
ओके यस, हाँ हाँ मैं करवा दूंगा, वर्सेटाइल प्ले बीट सब करवा देंगे। अब the distance between the two Z line is called H zone. H zone कहते हो तुम इसको? जेड लाइन ए बैंड को बाइसेक्ट करता है क्या? बोलो, ये क्या हो गया? तो दोनों का दोनों स्टेटमेंट यहां पे गलत है क्या? क्यों गलत है? दो जेड लाइन के डिस्टेंस को अपन कहते हैं बच्चों सैर्कोमियर, और जेड लाइन आपके आई बैंड को बाइसेक्ट करता है, ये आई बैंड को बाइसेक्ट करता है। दोनों का दोनों स्टेटमेंट गलत है। अगला क्वेश्चन जी, स्प्लाइसोसोम्स किसमें नहीं मिलता? पहले तो किसमें मिलता है बच्चों? ये सारे यूकैरियोट्स में मिलेगा, किसी भी प्रोकैरियोट्स में नहीं मिलता। ये किसी भी प्रोकैरियोट्स में नहीं मिलता है कि नहीं? तो स्ट्रेप्टोकोकस में कभी भी नहीं मिलेगा। डन है। अगला क्वेश्चन यार, which of the following is the alien species? बच्चों एलियन स्पीशीज कौन है यहाँ पे जिनको बाहर से एक्सपोर्ट किया गया है? बताओ यार। कैरेट ग्रास, वाटर हाइकिंथ और लेंटाना स्पीशीज। ओके यस, हाँ, all of the above is a correct statement. ये सारे सारे एलियन स्पीशीज हैं। अब ये क्वेश्चन बच्चों बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, करेंगे करेंगे बच्चों। कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? एग्जामिनर पूछ रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है for double helix B DNA. कभी हमसे पूछ रहा है कि कौन सा वाक्य यहां पे गलत है, दिमाग लगाना चाहिए। अब बच्चों एक पॉली एक न्यूक्लियोटाइड चेन से मिलकर बनता है क्या? नहीं, दो न्यूक्लियोटाइड चेन। जो बैकबोन है it is form by the sugar and phosphate, और बेसेस जो है वो बाहर की ओर प्रोजेक्टेड है क्या? नहीं, अंदर की ओर प्रोजेक्टेड है। दो चेन्स आपके एंटी पैरेलल चलते हैं और एक टर्न में कितना बेस पेयर होता है आपके पास? ओके, दस बेस पेयर होता है। यस, तो सारे के सारे स्टेटमेंट गलत है ना, all statement are false. Done. अगला question, the genetic disorder where a point mutation is observed. वो कौन सा जेनेटिक डिसऑर्डर है बच्चों जहां पे आपको पॉइंट म्यूटेशन देखने को मिलता है? कौन है वो? Sickle cell anaemia. कौन से पोजीशन पे होता है पॉइंट म्यूटेशन बच्चों, और कौन से आपको हीमोग्लोबिन पे देखने को मिलता है? अल्फा या beta? Beta chain of haemoglobin है सिक्स्थ पोजीशन। यस, ठीक है, आ जाओ जी अगला जी, assertion, posterior pituitary is not a true endocrine gland. क्यों नहीं है भैया? Because posterior pituitary only stores and releases the hormone. क्या ये बात सही है? ये ट्रू एंडोक्राइन ग्लैंड इसी के लिए नहीं है because ये सिक्रीशन नहीं करता है, ये सिर्फ सॉरी बना फॉर्मेशन नहीं करता, ये सिर्फ स्टोर करेगा और सिक्रीट कर देगा, सिंथेसाइज नहीं करता।
आ जाओ जी। अब assertion, in the human cardiac muscles are involuntary in nature. क्यों इनवॉलेंट्री है? In the human cerebrum does not directly control the activity of the cardiac muscles. दिमाग लगाओ, मस्त क्वेश्चन है। क्या होगा? Because cerebrum इसको रेगुलेट नहीं करता ना, मायोजेनिक है हार्ट, खुद से इम्पल्स जनरेट करके धड़कन मतलब धड़कता है। आपका असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट और रीजन आपका प्रॉपर्ली समझा सकता है। अब यहाँ पे ना मैं एक लाइन में ट्विस्ट करने वाला था एक वर्ड में, बस सोचा कि बच्चे डर जाएंगे। एग्जामिनर अगर यहाँ पे सेरेबेलम दे दे, in the human cerebellum does not directly affect, तो सेरेबेलम नहीं आएगा बच्चों, सेरिब्रम, सेरेबेलम बॉडी पोस्चर को मेंटेन करता है, ठीक है, तो फिर वो आपका ऑप्शंस करेक्ट इनकरेक्ट हो जाता रीजन। अब बच्चों सिस्टमैटिक में अभी एनसीईआरटी की एक लाइन है जिसको आपको बहुत कम बच्चों को इसके बारे में पता होगा। सिस्टमैटिक में कौन से दो प्रोसेसेस तुम्हारे इंक्लूडेड है बताओ? सिस्टमैटिक्स में कौन से दो प्रोसेसेस आते हैं? मैक्सिमम बच्चे लिविंग वर्ल्ड के सवाल को गलत करने वाले हैं अभी। सी नहीं होगा, सी होगा, सी होगा, सी होगा ना। Taxonomy and phylogeny. Taxonomy में अपन क्या करेंगे बच्चों? क्लासिफिकेशन कर रहे हैं और नॉमेनक्लेचर कर रहे हैं, टेक्सोनॉमी में ये सब हो रहा है। और फाइलोजेनी में अपन क्या कह रहे हैं? एक एसोसिएशन बना रहे हैं, इवोल्यूशनरी एसोसिएशन, समझे? अगला जी, अब when a flower which can be divided into two equal vertical halves, vertical halves only in the one plane, अगर only in the one plane बच्चों क्या होगा? ये बायलेटरल सिमेट्री, और बायलेटरल सिमेट्री को अपन क्या कहते हैं? जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री। अब plant follows a different pathway in response to the environment to form a different kind of structures. इस आ, इसे क्या कहते हैं बच्चों? इस पाथवे को हम लोग क्या कहते हैं? क्या इसे हम प्लास्टिसिटी कहते हैं क्या? नीट की फील आ रही है कि नहीं आ रही है बताओ यार, तभी तो यार हमको भी लगे ना कि यार ठीक है वर्थ it लगता है पेपर बना तुम्हारे लिए। अगला सवाल बच्चों, correct sequence for the flow of electron in the light reaction. अब नॉन साइक्लिक के बारे में पूछा है, इलेक्ट्रॉन कैसे कैसे फ्लो करेगा। पहले तुम्हारा पीएच टू के पास जाएगा, फिर एक कहां पे जाएगा? प्लास्टोक्यूनिन के पास जो कि प्राइमरी एक्सेप्टर है, साइटोक्रोम के पास जाएगा, फिर पीएस वन के पास जाएगा। पीएस वन का प्राइमरी एक्सेप्टर कौन है जी? फेरोडॉक्सिन होता है। Option number one would be the correct. अगला assertion, in the Cycas female cone is absent. ये बात सही है क्या? बात सही है। क्यों एब्सेंट है? In the Cycas Cycas due to a large size of the ovule megasporophylls are not associated to form the female cone. Size बड़ा होने के, ओव्यूल के साइज बड़ा होने के कारण ये कोन्स कंटेन नहीं करता।
दोनों करेक्ट है। मजा आ गया, आगे बढ़ो। अब बच्चों कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे ट्रू है regarding the female reproductive system in the frog? बेटा फ्रॉग के रिगार्डिंग, फ्रॉग के फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के रिगार्डिंग ट्रू स्टेटमेंट। अब सुनो, it consist of the pair of ovary situated near the kidney and they are functionally connected to the kidney. क्या फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है फ्रॉग का वो कनेक्टेड है? बिल्कुल भी नहीं। अगला सवाल, अब कितना होता है यार एक बार में एग कितने निकलते हैं? 250 निकलते हैं क्या आपके? 250 निकलते हैं कि 2500? 2500 निकलता है, ना ही कि 25,000। 2500 से लेके 3000। अब फर्टिलाइजेशन आपका एक्सटर्नल चलेगा और ये तुम्हारा पानी में होता है। और द लार्वल स्टेज जो टैडपोल है वो मेटामॉर्फोसिस करके बच्चों एडल्ट बनाता है क्या? सी और डी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो बच्चे यहां पे कंफ्यूज हो सकते हैं और वो बी सी डी पर टिक करके अपना रैंक वहीं पे वो गवा सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चे कभी ऐसा नहीं करेंगे, उनको पता है ना। अब respiratory climatic effect is shown by which PGR? वो कौन सी पीजीआर है जो कि रेस्पिरेटरी क्लाइमेटिक इफेक्ट शो करती है? वो है तुम्हारी इथिलीन। Then आगे बढ़ो जी। अब ये पढ़िए केयरफुली, इसमें से कितने फंगस तुम्हारे इंपरफेक्ट फंगस हैं? तो इंपरफेक्ट के तीन एग्जांपल है, कलेक्टोट्राइकम, अल्टरनेरिया और ट्राइकोडर्मा, है ना। देखो सो यहां पे तुम्हारे पास ट्राइकोडर्मा दिख रहा है और कोई एग्जांपल ही नहीं दिख रहा है। क्या होगा? क्या होगा? सी, है ना, because सी नहीं एग्जांपल होते हैं कलेक्टोट्राइकम, अल्टरनेरिया और ट्राइकोडर्मा। तो यहां पर ट्राइकोडर्मा तो दिख रहा है। और अगर आपको याद होगा ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम क्या करता है, थोड़ा क्लास ट्वेल्थ को लिंक करो, let's see, देखते हैं कितने लोग को याद है। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम क्या करता है बताओ, पता है? तब मैं आगे बढ़ूंगा। साइक्लोस्पोरिन ए का उनसे बनता है। अब साइक्लोस्पोरिन ए क्या है? तुम्हारा क्लॉड बस्टर है, है कि नहीं? कि इम्यूनोसप्रेसेंट है? अरे नालायक, को इम्यूनोसप्रेसेंट है ना। क्लॉड बस्टर तुम्हारा स्ट्रेप्टोकाइनेस होता है, आपका क्लॉड बस्टर स्ट्रेप्टोकाइनेस होता है, और साइक्लोस्पोरिन ए तुम्हारे पास क्या होगा बच्चों? ये इम्यूनोसप्रेसेंट होगा, याद रहेगा। आगे बढ़ो जी। हाँ, how many matchings are correct? कितने मैचिंग्स यहाँ पे करेक्ट हैं? देखो इससे तुमको याद रहेगा ना कि भाई अनमोल सर ने यहाँ पे कंफ्यूज किया था, नहीं भूलेंगे। हाइपरटेंशन 160/90 ये करेक्ट हुआ क्या जी? ठीक है, बहुत ज्यादा है। स्ट्रोक वॉल्यूम 170 ml होता है, हैं 70 ml, 0.8 सेकेंड। अब बहुत सारे बच्चे यहाँ पे गलती करेंगे, 0.08 सेकेंड, नहीं गलत हो जाएगा फिर ये। अच्छा, कार्डियक आउटपुट तुम्हारे पास 5000 ml होता है, ये करेक्ट है जी। सो दो स्टेटमेंट तुम्हारा यहाँ पे गलत है, बी नहीं, दो स्टेटमेंट गलत है, बी और सी। आगे बढ़ो। Assertion, scientist believe that reptiles are the ancestors of the bird. क्यों? In the bird scales are present on the hind limb, इसके लिए वो एंसेस्टर्स हैं क्या?
ये तुम्हारा इवोल्यूशन का लाइन है बच्चों, ये इवोल्यूशन में लिखा गया है। तो यहाँ पे असर्शन और रीजन दोनों ट्रू और रीजन आपका प्रॉपरली असर्शन को समझा रहा है। यस, अगला क्वेश्चन जी। अब Golgi apparatus were observe by the Camillo Golgi in 1898। बच्चों कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है regarding the Golgi? Camillo Golgi के रिगार्डिंग इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इनकरेक्ट, दिमाग लगाओ, इनकरेक्ट बी होगा। Golgi cisternae are concentrically arrange near the mitochondria, नहीं बच्चों न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अराउंड होते हैं ना वो लोग, न्यूक्लियस के एकदम बगल में होते हैं बच्चों। ए भी तुम्हारा इनकरेक्ट है। पूछो ए कैसे इनकरेक्ट है बच्चों? वो 0.5 माइक्रोमीटर से लेके 1.0 माइक्रोमीटर इन डायमीटर होता है। Both 1 and 2 is incorrect. इसका मतलब तुमको साइज नहीं पता है। Which of the following pair of the hormones are the example of those can easily pass through the cell membrane to the target cell? कौन पास करेगा जी? Steroid hormone. साइज भी याद करना है। हाँ सोनम, हम्म, बताओ कौन जो कि पास कर जाएगा भाई सेल मेम्ब्रेन को? स्टेरॉइड हार्मोन। कौन है वो? कॉर्टिसोल और टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, आगे बढ़ो जी। अब progressive degeneration of the skeletal muscles mostly due to a genetic disorder occurs in, किसके अंदर होता है ये? किसके अंदर होता है बोलो? गलती गलती गलती, ये तुम्हारा मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है क्या? ये जेनेटिक डिसऑर्डर है ना। अच्छा, ये कौन सा बीमारी है? ऑटोसोमल। ये ऑटोसोमल रेसेसिव होता है? नहीं, ये डोमिनेंट होता है, ऑटोसोमल डोमिनेंट है ये। क्लियर है? हम्म, अगला पढ़ो। अब बच्चों ग्लाइकोलिसिस के किस स्टेप में तुम्हारा डिहाइड्रेशन होगा? डिहाइड्रेशन का मतलब है पानी किस स्टेप में निकलेगा, वाटर किस स्टेप में निकलता है बोलो, किस स्टेप में? बी, ना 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 ना, जब तुम्हारा फॉस्फोग्लिसरेट जब फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट बनाता है, अभी मैं तुमको दिखाऊंगा, फिर मैं अब तुमको डांटूंगा उसके बाद। देखो यहाँ पे किधर गया, पहले फोटोसिंथेसिस आता है ना, सॉरी रेस्पिरेशन। तुम अगर बड़े गौर से देखोगे तो सेकंड लास्ट स्टेप यहां पर अगर आपको दिख रहा है क्या, सेकंड लास्ट स्टेप वाटर निकल रहा है। कब निकल रहा है वाटर? जब फॉस्फोग्लिसरेट तुम्हारा फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट में कन्वर्ट हो रहा है तब आपका वाटर निकल रहा है। कर दिया गलती। हम्म, अगला क्वेश्चन। अब एबी एक्ट एंटागनिस्टिक टू, अब जो एब्सिसिक एसिड है वो किस, एंटागनिस्टिक का मतलब है अपोजिट।
दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ बच्चों, वो है तुम्हारा गिब्रेलिक एसिड। यार पता है आज ना बच्चे हल्के में ले रहे हैं टेस्ट सीरीज को, और जब नीट में ना जब ये सब सवाल आएगा ना तो पेपर के बाद ना मैं यही सारे वीडियोस की क्लिपिंग निकाल के दिखाऊंगा बच्चों को कि देखो जो मैंने बोला था वही क्वेश्चन आया। और आज ना इसका पासवर्ड रखेंगे यार, मतलब इसका जो पीडीएफ है ना उसमें पासवर्ड डाल दूंगा, जिसको भी रिव्यू करना, जो कोई रिकॉर्डिंग देख रहा है ना, अब तुम रो लोगे फिर। मैं चाहता हूँ ना कि टेस्ट प्रैक्टिस में लाइव ही करवाऊं बच्चों को। इसका पासवर्ड रहेगा Test 5, बहुत सिंपल पासवर्ड याद कर सकते हो जो बच्चे हैं। Test 5 रहेगा, कोई स्पेस नहीं, स्मॉल में टी एस टी और 5। टेलीग्राम anmol sharma लाइव पर है ना, इसका पेपर मैं डाल दूंगा, ठीक है। और कोई कमेंट में ना बताना मत, हाँ चलो यार, हाँ ट्वेल्थ बायोलॉजी भी करवा दूंगा यार। Which of the following are the correct statement, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है देख लेना आज, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। अच्छा, auxin help to initiate the rooting in the stem cutting, ये बात सही है क्या? ऑक्सिन जो है वो स्टेम के अंदर रूटिंग को इनिशिएट कर देता है। इथिलीन तुम्हारे पास रूट के ग्रोथ को प्रमोट करता है क्या? ये सर, इथिलीन प्रमोट करेगा रूट हेयर का फॉर्मेशन। और indole butyric acid and indole acetic acid, ये तुम्हारा नेचुरल ऑक्सिन होता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन बच्चों, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन किसमें देखने को मिलता है? इनकम्प्लीट क्या कह रहे हो? हाँ ठीक है ना, चलेगा, ओके। नहीं तो भी नहीं पता लगेगा ना, बीच में बताया है, वो लोग आगे तो पीछे देखेंगे बस। बच्चों इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन आपको एम्फीबियंस में देखने को मिलेगा, सैलेमेंडर। अरे नालायक को ऑर्निथोराइंकस नहीं होगा, ये तो प्लेटिपस है ना, ये प्लेटिपस है, डक बिल्ड प्लेटिपस, जिसमें तुम्हें कंप्लीट डबल सर्कुलेशन देखने को मिलता है, मैमल्स है वो। सैलेमेंडर क्या है? लिम्बलेस रेप्टाइल है, है नहीं, इक्थायोफिस होता है वो, सॉरी लिम्बलेस एम्फीबियंस, इक्थायोफिस। अब बच्चों which of the following option correctly represent the, अच्छा अस्थमा में क्या होता है बच्चों और इम्फेंसीमा में क्या होता है? अस्थमा में क्या होगा और इम्फेंसीमा में क्या होता है? दिमाग लगाना, अब कोई बातें मत करो प्लीज, कोई बातें नहीं, सुनो। तो अस्थमा में तुम्हारे पास ब्रोंकियोल्स का इन्फ्लेमेशन होता है और इम्फेंसीमा में रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया आपका डिक्रीज कर जाएगा। डन, आ जाओ जी। अब ये सवाल बहुत ही प्यारा है, ये मेरे दिल के बहुत करीब है, बच्चे बहुत इसमें गलती करेंगे देखना। अब बच्चों if we make a 100 ATP, अगर मुझे 100 एटीपी अगर बनाना है through ETS, then how many number of NADH2 and FADH2 respectively required? देखो अगर मैं 20 अगर NADH2 लेता हूं तो मैं इंटू 3 करूंगा तो कितना आएगा, ये 60 आएगा, और तुम्हारे पास 20 इंटू 2 करूंगा तो 40 आएगा। सो मेरे 100 बन गए। आ जाओ, अगर मैं 18 लेता हूं तो 18 थ्री जा 24 और 3 वन जा 54। चलो, और उसके बाद 23 इंटू 2 कितना हो जाएगा, 6 और 4 कितना हो गया ये पांच चार नौ और दस। क्या मैं यहाँ पे, क्या मैं यहां पर इन दोनों को यूज करके 100 एटीपी बना सकता हूं? और यहाँ पे बच्चे क्या करेंगे ना, इसको कर लेंगे, बोलेंगे छोड़ो यार इसको नहीं करना है, ये थोड़े ना ऐसा होगा। आपको ध्यान रखना, आपको पूरा करना है सॉल्व। अभी मैंने कैसे किया यार, आपको ये तो पता है ना, एक NADH2 को जब मैं हार्नेस करूंगा ETS में तो 3 एटीपी मिलेगा, और एक अगर FADH2 को अगर मैं हार्नेस करूंगा तो मुझे 2 एटीपी मिलेगा। तो कुछ नहीं किया मैंने। अगर मेरे पास 20 अगर NADH है और अगर 20 मेरे पास FADH2 है, या अगर 18 अगर NADH2 है और अगर 23 अगर FADH2 है, इस तरीके से मैंने कर दिया। ओके, अब बच्चों correct descending order of the time duration of the different stage in the M phase of the cell cycle. बेटा डिसेंडिंग ऑर्डर लगाओ, लगाओ डिसेंडिंग ऑर्डर किसके बेसिस पर? टाइम ड्यूरेशन। क्या होगा? Time duration, time duration. Prophase सबसे बड़ा, टीलोफेज, मेटाफेज सबसे शॉर्ट तुम्हारे पास एनाफेज होता है। ओके, यस, ध्यान रखना आप लोग। पीटीए में अगर टाइम ड्यूरेशन के बारे में पूछे, प्रोफेज सबसे बड़ा होगा, टीलोफेज सेकंड, थर्ड तुम्हारे पास मेटाफेज और बाद में एनाफेज। अगला जी बच्चों, कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट होगा regarding between the 70S and 80S ribosome? कौन सा करेक्ट आपका स्टेटमेंट होगा? अच्छा, in both larger units are different, 70S और 80S में अलग अलग, 50S एक जगह होता है, एक जगह तुम्हारा 60S होता है। अब दोनों में तुम्हारा स्मॉलर यूनिट आपका अलग होता है। अच्छा, क्या ये तुम्हारे पास पीपीएलओ में प्रेजेंट होगा? Both are present in PPLO. ये तो प्रोकैरियोट है ना, तो 80S तो होगा नहीं इसके पास। अच्छा अच्छा, क्या है तुम्हारे पास स्लिम माउल्ड में मिलेगा क्या? स्लिम माउल्ड में, यस सर। स्लिम माउल्ड क्या है? प्रोटिस्टा है ना, यूनिसेलुलर यूकैरियोट है वो। सो ए, बी और D would be the correct. अगला question, statement 1, skeletal system is grouped into the two principal division, एक है एक्सियल और एक है तुम्हारा अपेंडिकुलर। और जो स्केलेटल सिस्टम है, it consist of the framework of only bones. D होगा? नहीं, स्टेटमेंट 1 करेक्ट है बट स्टेटमेंट 2 मेरा गलत है ना। क्यों गलत है बच्चों? बोन्स और कार्टिलेज दोनों आते हैं, है ना, बोन्स और कार्टिलेज दोनों आते हैं। अगला statement 1, corpus callosum is a unique character of the mammalian brain. Fore brain जो है सेरेबेलम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस से मिलकर बना हुआ है। बताओ बताओ, statement 1 is a correct but statement 2 is incorrect. Cerebellum नहीं बच्चों, सेरिब्रम है ना, सेरिब्रम क्या हो जाएगा जी? B would be the correct statement. मजा आ गया है, खेला हो गया तुम्हारे साथ। <laughs> ध्यान रखना। अच्छा, अब पीएनएस को डिवाइड किया गया दो डिविजन्स में, सोमैटिक और ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम के अंदर, और सीएनएस को डिवाइड किया गया ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर। क्या बोल रहे हो, करेक्ट है ये? हुँ?
स्टेटमेंट वन भी करेक्ट और तुम्हारा स्टेटमेंट टू भी करेक्ट है। अब statement one, each coaxial bone is formed by the fusion of a three bones. हाँ, इलियम, इशियम और प्यूबिस के फ्यूजन से बनता है। Pectoral girdle consist of the two coaxial bone. हाँ, दो कोएक्सियल बोन होते हैं ना, होते हैं। नालायको, स्टेटमेंट टू गलत है, ये तुम्हारा पेल्विक गर्डल होगा ना, है ना, पेल्विक गर्डल होगा ना भाई। कोएक्सियल बोन तुम्हारे पेक्टोरल में नहीं मिलता, पेक्टोरल गर्डल तुम्हारा अपर लिम्ब हो गया, पेल्विक गर्डल लोअर लिम्ब हो गया। हम लोग जोश जोश में आके गलती कर लेते हैं, जिसको सिली मिस्टेक बोलते हैं। स्टेटमेंट करेक्ट है और स्टेटमेंट टू तुम्हारा इनकरेक्ट है। अगला क्वेश्चन सुनो जी, statement one, an adult human excrete on an average ढाई सौ से तीन सौ ग्राम ऑफ यूरिया। भाई यूरिया की फैक्ट्री लगाना है क्या इसको? An adult human excrete on an average one से लेके one point five litre of urine per day. Statement one गलत है और तुम्हारा स्टेटमेंट टू तुम्हारा सही है। स्टेटमेंट वन में क्या होगा जी, सिर्फ पच्चीस से तीस ग्राम अपन यूरिया निकाल पाते हैं। मजा आ गया, हाँ, मजा आ गया। स्टेटमेंट वन तुम्हारे पास इनकरेक्ट और स्टेटमेंट टू तुम्हारा करेक्ट है। बी पे क्यों टिक कर रहे हो? अब क्या जो एएनएफ है वो जीएफआर को कम करता है क्या? एएनएफ क्या करता है? ब्लड प्रेशर को कम कर रहा है। और रास मैकेनिज्म इंक्रीज करता है क्या जीएफआर को? क्या लग रहा है? दिमाग लगाओ। मेरे दोनों स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों के दोनों करेक्ट है। अब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस, मजा आएगा यार। Muscle contains a red colored oxygen storing pigment which is called a myoglobin. Muscle fatigue due to the accumulation of a lactic acid, है ना? फटीग क्यों होगा? बिकॉज लैक्टिक एसिड का एक्यूमुलेशन होता है जी। Both statement one and statement two are correct. अगला, अब यार कितने यहाँ पे करेक्ट होंगे फॉर फंगस? फंगस के लिए कितने स्टेटमेंट करेक्ट है फॉर फंगस? दिमाग लगाओ। सारे के सारे तुम्हारे मल्टी सेलुलर है? बिल्कुल भी नहीं। There is exception of unicellular. कौन? ईस्ट, एस्कोमाइसिटीज। अच्छा, सारे तुम्हारे हेटेरोट्रॉफिक है, ये करेक्ट है। सेल वॉल काइटिन और पॉलीसेकेराइड का मिलके बना हुआ है, ठीक है। अच्छा, most extensive diversity photosynthesis show करते हैं क्या? नहीं, हेटेरोट्रॉफिक है ना ये लोग, सेप्रोफाइट्स होते हैं, ये लोग आपके सेप्रोफाइट्स होते हैं, ठीक है। हम्म, मजा आ गया, चलो आगे की ओर बढ़ो। अब how much air remains in the lungs after the forcible expiration, इसे क्या कहते हैं? इसे क्या कहते हैं? इसे रेसिडुअल वॉल्यूम कहते हैं, जो कि कितना होता है? ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल। तर्क वितर्क मत करो इसमें, आगे बढ़ो सीधा। डी नहीं होगा राज, डी कैसे होगा? सी होगा ना। ये तुम्हारा क्या होता है? ये तुम्हारा एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है। एक हजार से ग्यारह सौ तुम्हारा एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होता है।
आगे बढ़ो। अब which of the following is a correct statement for ADH और वासोप्रेसिन? यार ये एडीएच और वासोप्रेसिन करते क्या हैं बच्चों? ये एडीएच और वासोप्रेसिन क्या करते हैं बताओ? ये हार्मोन को तुम्हारे पिट्यूटरी रिलीज करता है क्या? क्योंकि तुम्हारा रीएब्जॉर्प्शन करवाएंगे वाटर का from the later part of the tubule. कहां से? सो कलेक्टिंग डक्ट, डीसीटी, यहां से रीएब्जॉर्प्शन आपका चलता है, याद रखना। अब मैच दी कॉलम, जो कि तुमसे नहीं बनेगा, बनेगा यार? आरक्यू क्या होता है बच्चों? आरक्यू, दिमाग लगाओ, ये रेस्पी मतलब रेस्पिरेटरी क्वेश्चन निकालने के लिए, मतलब रेट ऑफ रेस्पिरेशन को अपन कैलकुलेट करते हैं। पीटर मिटचेल, इन्होंने कीमो ऑस्मोटिक एडीपी सिंथेसिस के बारे में बताया था। साइटोक्रोम, ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में मिलता है क्या आपको? लैक्टिक एसिड, ये मसल फटीग, और ईस्ट आपका अल्कोहलिक फर्मेंटेशन। यस, आगे बढ़ो। अब यार कौन सा यहां पर इनकरेक्ट मैच है बच्चों? इनकरेक्ट मैच कौन सा है? Incorrect match, incorrect match, incorrect match तुम्हारे पास ह्यूमन मेटाबोलाइट करक्यूमिन होता है, करक्यूमिन तुम्हारा सेकेंडरी मेटाबोलाइट है। डन। अगला, अब बच्चों what will be the number of chromosome in the human prophase of the mitosis? The number of chromosome in S phase is 46। बेटा क्रोमोसोम का नंबर क्या होगा अगर एस फेज में अगर 46 है तो क्रोमोसोम का नंबर will be same. बताओ, क्रोमोसोम का number will be always same जी। चलो अब यार साइनाप्सिस कब होता है यार? साइनाप्सिस, साइनाप्सिस कब होता है? साइनाप्सिस क्या ये तुम्हारा जाइगोटीन में होता है क्या? और जाइगोटीन तुम्हारा प्रोफेज वन का पार्ट है क्या, जो कि मियोसिस वन का पार्ट होता है आपके? तो बच्चे पैनिक में आके ना ए पे टिक कर देंगे, आगे का पढ़ो, आगे बढ़ो। अब which of the following statement is a correct for the event of metaphase? यार बच्चों मेटाफेज में क्या होता है? मेटाफेज में क्या होता है? बहुत सारे बच्चे यहां पर भी गलती करेंगे। मेटाफेज सी होगा, है कौन? ईशान सी कैसे होगा बताओ? देखो chromosome split and chromatid separate anaphase में होता है। Chromosome at opposite poles and gains their identity as a discrete element, ये टेलोफेज में होता है। क्रोमेटिड मूव करे अपोजिट पोल पर, ये तुम्हारा एनाफेज में चल रहा है। नन ऑफ दिस, है ना? समझे सवाल? देखो इसे तुमको क्या समझ में आ रहा है कि तुम पूरे ऑप्शंस को पढ़ो। मेटाफेज और मेटाफेजिक प्लेट पे आके अरेंज होते हैं। बच्चों कितने रेडियल स्पोक्स होते हैं फ्लैजिला में? फ्लैजिला में कितने रेडियल स्पोक्स होते हैं बच्चों? फ्लैजिला में रेडियल स्पोक्स कितने होते हैं? We have a nine radial spokes.
डन। अब यार अमाइलोप्लास्ट क्या होता है? What is amyloplast? Amyloplast is a, ये एक प्रकार का ल्यूकोप्लास्ट होता है क्या? Amyloplast is a type of a leucoplast and this question is a very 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 important. आपको ये पता होना चाहिए एक प्रकार का। अच्छा, कलरलेस होता है कि कलर्ड होता है? ये ये कलरलेस होता है कि कलर्ड होता है? ये आपका कलरलेस होता है गुरु, ठीक है, याद रखना। अब total number of chamber of the heart occurs in the cockroach. Cockroach में कितना चेम्बर्ड आपका हार्ट होता है? कितना चेम्बर्ड आपको हार्ट मिलेगा? Thirteenth chambered. Okay, अच्छा यहाँ पे एक मसल्स मिलता है जो कि ब्लड को ना साइनस में ड्रेन करता है, because cockroach तुम्हारा आर्थ्रोपोड है, इसमें ओपन सर्कुलेशन देखने को मिलता है। उस मसल का नाम क्या बच्चों? एलरी मसल्स, याद रखना। अब ये डायग्राम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ये डायग्राम मोनोकॉट या डाइकॉट स्टेम? देखो ना, बंडल शीथ सेल तुम्हारे, अरे यार बच्चों बाबू देखो हाइपोडर्मिस स्क्लेरेन्काइमेटस है यहाँ पर, ये तुम्हारा मोनोकॉट स्टेम को रिप्रेजेंट कर रहा है। Statement one, mechanism of muscle contraction is the best explained by the sliding filament theory, जो कि करेक्ट है। Sliding filament theory state that the contraction of the muscle fiber takes place by sliding of thick filament over the thin filament. अब ये लाइन बहुत ही घातक है, ये स्टेटमेंट टू तुम्हारा गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा क्यों? थिन फिलामेंट थिक के ऊपर स्लाइड कर रहा है, यस, तो 98 का बी वुड बी। देखो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, थिन फिलामेंट थिक के ऊपर स्लाइड कर रहा है ना, क्या हो रहा है यहां पर? मायोसिन का जो हेड है वो एक्टिन के मायोसिन बाइंडिंग साइट पर जुड़ के वो खींच रहा है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि थिन फिलामेंट थिक के ऊपर स्लाइड कर रहा है। सिली मिस्टेक मत करो, है ना, क्लियर? आगे बढ़ो। In the C four plant both rubisco and PPKs enzymes are present, ये बात सही है। सी फोर प्लांट फोटो रेस्पिरेशन को लैक करता है। अब अगर तुम देखो तो रुबिस्को कहां पे होता है बच्चों? बंडल शीथ सेल में होता है, और पिपकेस तुम्हारे पास, पिपकेस जो है वो तुम्हारे मीसोफिल सेल में होता है। दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। अंतिम क्वेश्चन यार, लास्ट क्वेश्चन खत्म करते हैं इसको। सवाल कह रहा है कि कितने मैचिंग्स यहाँ पे करेक्ट है with reference to the photosynthesis. Photosynthesis के रेफरेंस में कितने करेक्ट हैं बच्चों? फोटोसिंथेसिस तुम्हारा फिजियोकेमिकल प्रोसेस होता है क्या, जो कि करेक्ट बात है। जोसेफ प्रिस्टली ने ऑक्सीजन की डिस्कवरी की थी 1774 में, ये गलत है। वैन नील ने बच्चों, नील ने टोबैको प्लांट को यूज किया था बच्चों, मिंट प्लांट को यूज किया था, ये भी गलत है। पर्पल एंड ग्रीन, अच्छा water use as a hydrogen donor, हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है। तो आपका एक ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, इनको यूज किया गया था एज अ हाइड्रोजन डोनर। कैसा लगा भाई paper, how was the paper? खत्म, मजा आ गया। अभी शाम को छह बजे अपन एक बार बैठो आराम से, पूरा एनिमल किंगडम एक एक लाइन एग्जाम्पल से याद कर लो, अभी रिवाइज कर लो। शाम को टू सेवेंटी एमसीक्यूज हम लोग करने वाले हैं इसी यूट्यूब चैनल पे, link Telegram anmol sharma live पे मैं दे दूंगा जी। कल तुम्हारी दो बजे क्लास होगी, उसका लिंक यहाँ पे पिन किया गया, जाके लाइक मार्क अटेंडेंस बना दो। हम्म, अच्छा, अभी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगा, अपना स्कोर और फीडबैक मुझे कमेंट में चाहिए ही चाहिए। तुमको कैसा लगा सेशन? यहाँ पे थ्री फिफ्टी लोग देख रहे हैं, तीन सौ पचास कमेंट चाहिए। तुमको नीट की सौगात है, कसम है। स्कोर क्या आया आपका फीडबैक, क्योंकि फीडबैक से क्या होता है ना, हम लोग क्वेश्चन की क्वालिटी को और इंप्रूव करेंगे। देखो तुम्हारी गलती पता है कहाँ पर है, सिली मिस्टेक हो रही है। अब ये चीज ना तुमको तुम्हारे ऑफलाइन कोचिंग में नहीं बताया जाएगा। पता प्रॉब्लम क्या होता है ना, बच्चे सिर्फ टेस्ट दे के आते हैं, उनको एनालिसिस करने भी नहीं आता यार। तुम क्यों टेंशन ले रहे हो? अब पता है मैं क्या करूंगा, अभी तक तुम्हारे छह टेस्ट हो चुके हैं, अब मैं तुमने जिसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चंस गलत किए हैं ना, अब उनके ऊपर एक तुम्हारा टेस्ट होगा। ओके, मतलब most confuse question from the NCERT. अब मैं तुमको बेट देता हूं यार कि NEET Biology में ना तीन सौ साठ तुम्हारे कहीं पे नहीं गए, तुम्हारी थ्योरी बहुत स्ट्रांग है, बस कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है थोड़ा बहुत, वो कंफ्यूजन को तुमको प्रैक्टिस से दूर करना पड़ेगा। तुमको सब आता है। हाँ, एनसीईआरटी रीडिंग कल होगी बाबू, कल होगी एनसीईआरटी रीडिंग पक्का। ओके ठीक है, ओके आ जाओ जी, डन। देखो, और आपको सीरियस रहना पड़ेगा, आपको क्लासेस डेली दो बजे शाम को छह बजे करना पड़ेगा, मंडे टू सैटरडे। ओके आ जाओ, मजा आ गया। अभी रिकॉर्डिंग अवेलेबल है तो अपना फीडबैक आप लोग डाल दीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दो यार, वीडियो को तुमने लाइक नहीं किया, चलो पाँच सौ कमेंट कर दो फटाफट अभी, पाँच सौ कमेंट करो, पाँच सौ लाइक कर दो फटाफट अभी। ओके चलो यार, ओके चलो मिलते हैं अपन बच्चों अगले क्लास में शाम को छह बजे। प्लीज एक कमेंट और एक एक चाहिए यार, ठीक है, जरूरी यार, वो हमको मोटिवेशन देता है। हाँ, थियरी क्लास कल से। अरे बच्चों कैनुला लगा था हाथ में यार, आज मैंने फोटो भेजा कुछ बच्चों को, तुम पता है क्या हो गया मेरे साथ, मेरे को हो गया कल ओ आर एस मेरे को लेना पड़ गया, डिहाइड्रेशन बहुत ज्यादा हो गया कल मेरे को, ठीक है। पता नहीं कि मैंने परसों रात को ना बाहर खा लिया था, बोला संडे है तो चलो होटल खा लेते हैं, होटल में खा लिया भाई, पेट खराब हो गया। ओके ठीक है, चलिए यार, लेकिन तुमको एनर्जी कमी नहीं लगती होगी। देखो मैं बैठ के ना इसमें ना ओ आर एस घोर के रखा हूँ, इसमें मैं पी रहा हूँ मैं इसको, ठीक है। चलो मिलते हैं अपन शाम को छह वाले क्लास में। थैंक यू गाइस, कल पक्का, हाँ कल से पक्का लोकोमोशन शुरू। ओके चलो, थैंक यू गाइस, जय हिंद, बाय बाय, चलो bye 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 bye.